हेलो एवरीवन, आज हम सिक्स्थ क्लास की english की वर्कबुक में unit seven link lesson fair play को अच्छे से सॉल्व करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो देखिए एक बार शुरुआत करते हैं unit seven link lesson fair play. Comprehension part दिया है इसमें। Read this information about three games and answer the questions that follow. इसने कहा है कि तीन गेम्स, जो थ्री गेम्स हैं, तीन गेम हैं, उनकी इंफॉर्मेशन को पढ़ो और नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दो। तो यहाँ पर लिखा है let's play, आओ खेलें। तो यहाँ पर तीन गेम्स दिए हैं। जैसे पहला है खो खो, इसमें प्लेयर्स कितने होते हैं, इलेवन इन ईच टीम। खिलाड़ी जो है हर टीम में ग्यारह होते हैं। किट नन, किट नहीं होती है। कोर्ट not very large, ज़्यादा लार्ज नहीं होता है। टाइप ऑफ गेम आउटडोर है, ये बाहर खेले जाने वाला है यानी। टाइम कितना लगता है, अबाउट वन आवर, एक घंटा लगता है। इसी तरह से क्रिकेट के बारे में सेकंड गेम है यहाँ पर क्रिकेट। इसमें players eleven on each side. Kit, इसमें बैट बॉल विकेट्स एटसेट्रा होते हैं। Ground played in a stadium, stadium में खेला जाता है। टाइप ऑफ गेम ये आउटडोर है। Time one day matches, five day test matches. एक तो वन डे मैचेस होते हैं, एक फाइव डे के टेस्ट मैचेस होते हैं। अब इसी तरह से थर्ड गेम जो है यहाँ पर है कैरम। प्लेयर्स दिए हैं इसमें वन और टू ईच टीम, हर टीम में एक या दो होते हैं। किट इसमें स्ट्राइकर है, nine coins each of black and white colour and one red coin, यानी जिसको क्वीन बोलते हैं। Played on carrom board, square in shape में होता है, जैसे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये कैरम बोर्ड है, शेप में स्क्वायर है। टाइप ऑफ गेम ये इंडोर है, यानी घर के अंदर खेला जाने वाला खेल है ये। टाइम नो लिमिट, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। अब इसी तरह से यहाँ पर इसने कहा है कंप्लीट these sentences, in sentences को कंप्लीट करें। इसमें है the game that can be played without any kit is, जो ऐसा गेम जो बिना किट के खेला जाता है वो है खो खो। सेकंड है the game that can finish very quickly, जो जल्दी से फिनिश हो जाता है और may continue for a long time, और या फिर बहुत लंबे समय तक कंटिन्यू भी रह सकता है, is carrom, वो है carrom. The game that can not be played by more than four players, इसमें है वो गेम जिसमें चार प्लेयर्स से ज़्यादा जिसको नहीं खेल सकते हैं, वो है carrom. Carrom can be played inside the house. Carrom जो है वो घर के अंदर खेला जा सकता है। You need twenty two players to play kho kho. Kho kho खेलने के लिए आपको ट्वेंटी टू प्लेयर्स की आवश्यकता होती है। अब इसी तरह से यहाँ पर है राइट, ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स लिखें। अब इसमें है you need a striker to play carrom. आपको कैरम खेलने के लिए एक स्ट्राइक स्ट्राइकर की ज़रूरत होती है, ट्रू है ये। Kho kho is an outdoor game. Kho kho out sorry in an indoor game. Kho kho जो है इंडोर गेम है, यानी घर के अंदर खेला जाने वाला है, ये फॉल्स है, ये आउटडोर गेम है, ठीक है। Cricket is one day game, true है। Carrom can be played by two और फोर प्लेयर्स। कैरम है जो दो या चार खेल सकते हैं इसमें, तो ये ट्रू है। No kit is needed for playing cricket. Cricket को खेलने के लिए किट की आवश्यकता नहीं होती है, ये फॉल्स है। अब इसी तरह से यहाँ वोकेबलरी पार्ट दिया है इसमें। Some long words have little words hidden in them. इसने कहा है कुछ लंबे वर्ड्स हैं जो इनमें छोटे वर्ड्स में छिपे हुए हैं। Some long words have little words little hidden in them. जो लॉन्ग वर्ड्स है ना, इसमें छोटे वर्ड्स छिपे हुए हैं, वो आपको ढूँढने हैं इसमें। फॉर एग्जाम्पल जैसे विलेज दिया है, विलेज में यहाँ पर देखिए ए जी ई एज छुपा हुआ है, तो हमने यहाँ लिख दिया ए जी ई एज। इसी तरह से यहाँ पर इसमें I double L इल ये छुपा हुआ था, यहाँ पर लिख दिया I double L ill. Now look for little words in the longer words given here. इसने कहा है इसी तरह से यहाँ पर और भी ये जो लॉन्गर वर्ड्स दिए हैं इसमें छोटे छोटे वर्ड्स हैं जो आपको ढूँढने हैं। जैसे यहाँ पर दिया है इसने फ्रेंड, यहाँ देखिए अभी ढूंढते हैं हम। जैसे इसने फ्रेंड दिया है तो इसमें हो गया ये एंड। अब इसमें है जैसे डज, तो डज में ये हो गया डू. इसी तरह से यहाँ देयर है ये नेक्स्ट, तो टी एच ई जो है वो दी हो गया यहाँ पर। अब इसी तरह से इसमें है एन ई डब्ल्यू न्यू हो गया छुपा हुआ, तो हमने यहाँ पर लिख भी दिए हैं ये। इसी तरह से वंस है, इसमें ओ एन ऑन छुपा हुआ है, ओ एन ऑन। वॉज है, इसमें ए एस एच। इसी तरह से ये वैन है, इसमें एच ई एन हैन।
आगे है यहाँ कैपेबल, इसमें है A B L E able, और दूसरा भी हो सकता है इसमें एबल की बजाय यहाँ कैप भी है, छुपा हुआ कैप भी बन सकता है इससे, ठीक है। अब आगे यहाँ पर है डिक्शनरी और इसमें है homework is made for made from home plus work, यानी होमवर्क जो है होम प्लस वर्ब से बना है। Now make new compound words adding a word to column B and rewrite the new word. अब इसने कहा है कॉलम बी से एक वर्ड ऐड करना है और एक नया कंपाउंड वर्ड बनाना है और फिर एक नया वर्ड जो है वो आपको दोबारा से लिखना है। तो अब देखिए एक बार किस तरह से करना है। जैसे यहाँ पर देखिए, ये फॉर एग्जांपल टेबल एक बनाकर दिखाया गया है, एक नया वर्ड यहाँ कॉलम बी में हमें क्लॉथ लिख देना और फिर यहाँ पर हमें इनको जोड़ना है, नया वर्ड दोबारा से लिखना है, क्या बनेगा, ए टेबल क्लॉथ बन गया। ग्रैंड इसके साथ मदर, तो ये बन जाएगा grand mother. Shop keeper shopkeeper. Space ship, ये बन जाएगा स्पेस शिप। पी नट, ये बन गया पी नट। क्लास रूम, ये class room. Black plus board, black board. Identity plus card, identity card, ये देखिए बन गया identity card. Play plus ground, play ground. अब इसी तरह यहाँ स्ट्रक्चर है ग्रामर, इसमें ये देखिए, और इसमें है change the following sentences from active voice to passive voice, one has been done for you. इसने कहा है एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में नीचे सेंटेंसेस को चेंज करना है और एक आपको करके दिखाया गया है। जैसे यहाँ है villagers respected both of them, इसको बनाया गया है both of them were respected by the villagers. तो एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में चेंज करते समय बच्चों कुछ रूल्स होते हैं, वो रूल्स हमें फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले जो रूल्स हैं वो बता देती हूँ कि जो हमारा सब्जेक्ट होगा वो ऑब्जेक्ट में चेंज हो जाएगा और जो ऑब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट में चेंज हो जाएगा। दूसरा है इसमें बाय का यूज़ होता है। तीसरा इसमें टेंस भी चेंज होते हैं, जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दी है वो is am are plus third form आ जाती है। सेकंड फॉर्म है was were plus third form में यूज़ हो जाती है। थर्ड फॉर्म तो इसमें मस्ट है आनी, ठीक है, वो बहुत ज़रूरत है उसकी, मतलब ज़रूरी है इसमें थर्ड फॉर्म में यूज़ करना।
अब यहाँ पर देखिए।
हैं Algu and others cross examined Juman. तो इसमें जुमन जो है यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट है हमारा इस सेंटेंस में तो, लेकिन हम इसका यहाँ पर पैसिव वॉइस बनाते समय सब्जेक्ट बनाएंगे तो जुमन पहले लिखेंगे। फिर हम देखते हैं कि इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म है क्रॉस एग्जामिन, तो वॉज का यूज़ होगा, वॉज वर का यूज़ होगा, यानी कि तो जो सिंगुलर होता है, सिंगुलर नाउन हमारा, तो उसके साथ तो वॉज लगता है, प्लूरल होता तो वर लग जाता। तो जुमन है, अकेला है, सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर वॉज आ गया। तो इसमें आ गया Juman was cross examined by Algu and others. अब जो ये हमारा बाय अलगू एंड अदर्स था, ये सब्जेक्ट था एक्टिव वॉइस में, लेकिन पैसिव वॉइस बनाते समय यहाँ पर देखिए लास्ट में आ जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट के रूप में आ जाएगा, और इससे पहले बाय का यूज़ होगा। रूल समझ में आ गया होगा आपको। इसी तरह से दूसरा देखते हैं, साहू बॉट द बुलॉक, तो इसमें the bullock was bought by Sahu ऐसे बन जाएगा। Kamla saw a film, Kamla ने एक फिल्म देखी, a film was seen by Kamla, इस तरह से लिखेंगे हम इसे। अब इसी तरह से यहाँ पर नेक्स्ट है Arun eats a lot of chocolates, a lot of chocolates यहाँ पर इज लगाएंगे, इज लिखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए फर्स्ट फॉर्म है वर्ब की, यहाँ पर है ईट्स, यानी कि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस लगा हुआ है। तो अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो उसके साथ इज एम आर आता है, अगर वर्ब की सेकंड फॉर्म होती तो वॉज वर लगाते। तो इसमें आ जाएगा a lot of chocolates is eaten by Arun. अब इस तरह आगे है Raj Kapoor made good film, इसमें लिखेंगे good film was made by Raj Kapoor. I read the book yesterday, the book was read by me yesterday. आगे यहाँ पर सेवन्थ सेंटेंस में है he drank the milk, the milk was drunk by him. Rajiv wrote an essay, an essay was written by Rajiv. आगे आ जाता है डू योरसेल्फ, और इसमें है select the correct name of the object from the box and write them under the figures. इसने कहा है कि बॉक्स से ऑब्जेक्ट्स के करेक्ट नाम जो है वो सिलेक्ट करें और उनको फिगर के नीचे जो है लिखें। जैसे यहाँ पर ये बॉक्स दिया है और इसमें यहाँ पर कुछ नाम दिए हैं, जैसे हैं trousers, eraser, pencil, tea set, socks, cap, frying pan, pen और प्रेशर कुकर। तो यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स दिए हैं, इनके नाम हमें लिखने हैं कि ये कौन-कौन से हैं। ये पेन है, ये है कैप, ये फ्राइंग पैन, ये प्रेशर कुकर, ये सॉक्स, पेंसिल, ट्राउज़र, ये टी सेट, इरेजर। अब आगे इसने कहा है यहाँ पर rearrange the jumbled words and write them correctly. Jumbled words को रीअरेंज करो और उनको ठीक से लिखो। अब यहाँ जैसे जी एल आर आई दे रखा है ना, जी एल आर आई, इसका बन जाएगा girl, G I R L. ये टी ई आर ई, इसको जब हम सही करेक्ट लिखेंगे तो ये बनेगा ट्री। ये डी एम आर यू, ये ड्रम बन जाएगा। ये बी I R C के, ये बनेगा ब्रिक। अब ये आगे next C R A I H है, इसका बन जाएगा चेयर, यानी C H A I R. ये टी you see R के, ये ट्रक बनेगा T R you see के। टी ए आर वाई, ये T R A Y tray बन जाएगा। डी I N R के, इसको जब हम ठीक करेंगे ये बन जाएगा drink, T R I N के। अब आगे कंपोजिशन, और इसमें है write a paragraph on my friend. My friend पर एक पैराग्राफ लिखें। You may take the help of the following questions. नीचे दिए गए क्वेश्चंस की सहायता आप ले सकते हैं। जैसे क्वेश्चन है यहाँ, what is your best friend's name, आपके बेस्ट फ्रेंड का नाम क्या है। How old is he she, वह कितने साल का है। Where does he she study, वह कहाँ पढ़ता है। What are his her hobbies, उसकी हॉबीज़ क्या हैं, यानी सिंगिंग, प्लेइंग, प्लेइंग क्रिकेट और gardening etcetera. What qualities does he she possess, कौन सी क्वालिटी रखता है। Hard working, polite, kind, punctual, cooperative, यानी कौन सी जो है उसमें क्वालिटी है वो बतानी है। और साथ ही यहाँ पर इसने कहा है why do you like him her, आप उसे क्यों पसंद करते हैं, काइंडनेस के कारण, इंटेलिजेंट है या स्मार्ट है, हेल्पफुल है, तो ये आपको लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है my friend Rohit is my best friend, Rohit मेरा बेस्ट फ्रेंड है। He is my class fellow, वो मेरा क्लास फेलो है यानी सहपाठी है। He is twelve years old, वह बारह साल का है। We go to school together, हम इकट्ठे स्कूल जाते हैं। We also come back together, हम इकट्ठे वापस जो है आते हैं। His hobbies are singing, gardening, playing football etcetera, उसकी हॉबीज़ हैं। He is very hard working, kind and polite, वह बहुत ही हार्ड वर्किंग है, कठिन परिश्रम है, दयालु है, पोलाइट है, विनम्र है।
He is also punctual, वह हमेशा समय का पाबंद रहता है। He is very intelligent, smart and helpful also. वह बहुत इंटेलिजेंट है, स्मार्ट है और हेल्पफुल भी है। I like him because he is very kind. मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा काइंड है, दयालु है। मे ही लिव लॉन्ग, भगवान उसकी उम्र लंबी करे। तो इस तरह से माय फ्रेंड ऐसे जो है वो लिख दिया है।
सॉरी
और अब आगे आता है यहाँ पर डिक्शनरी। इसमें है rearrange the names of the following animals in alphabetical order, कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नीचे दिए गए एनिमल्स के नाम रीअरेंज करें। जैसे यहाँ पर जो इस बॉक्स में दिए हैं ना, वही नाम हमें अल्फ़ाबेटिकली जो है यहाँ पर जो बॉक्स दिया है उसमें हमें लिखने हैं। जैसे हमने यहाँ लिखे बफेलो, फिर आएगा काओ, फिर एलिफेंट, फिर है lion, monkey, rat, rhino, tiger. तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में ये हमने लिख दिए हैं। अल्फ़ाबेटिकल तो आप समझ ही गए होंगे बच्चों, मैंने पहले भी बताया है अल्फ़ाबेटिकल यानी कि ए बी सी डी इस तरह से जो अल्फ़ाबेट होते हैं हमारे english के, उसी ऑर्डर में हमें ये लिखने हैं। तो बच्चों ये लेसन आज यहीं पर ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर आपके लिए नया लेसन लेकर आऊँगी, तो हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय।